मंत्री जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद न्यूज़ 18 से बात करने के लिए। मेरा
हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। स्कूल और कॉलेज कब से खुलेंगे? हालांकि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का तो अभी स्कूल चल रहा है, लेकिन बाकी क्लासेस के अभी स्कूल नहीं चल रहे हैं। तो ऐसे में बाकी क्लासेस के स्कूल कब से खुलेंगे, जबकि अब जो है वैक्सीन भी आ चुकी है, तो अब कब से क्लास सिक्स से लेके या फिर बाकी जो क्लासेस है, चाहे वो वन हो, टू हो या फिर क्लास नाइन तक के स्टूडेंट्स हैं, बाकी क्लासेस के स्कूल कब से खुलेंगे, इसके बारे में डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने जानकारी दी है। तो चलिए पूरे इंटरव्यू के बारे में हम जानते हैं और देखते हैं पूरा video.
Joining us and taking the right stand for the cause of education is the Honorable Education Minister Dr. रमेश पोखरियाल। मंत्री जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद न्यूज़ 18 से बात करने के लिए। मेरा पहला प्रश्न आपसे यही है कि स्कूल और कॉलेज पूरी तरह से कब खुलेंगे, क्योंकि अब तो वैक्सीन भी आ चुका है।
हाँ, ये बात सही है और आपको जैसे जानकारी है कि हमने स्कूल और कॉलेजों को खोलने के लिए गृह मंत्रालय और स्वास्थ्य मंत्रालय के मार्गदर्शन के बाद खोलने के लिए चरणबद्ध तरीके से खोलने के लिए हमने राज्यों को कहा है।
जी। जी।
और जो मेरी सूचना है कि लगभग बत्तीस राज्यों ने स्कूलों को खोल दिया है, नौ से बारह तक खोल दिया है।
जी।
प्रारंभिक तीन राज्य ऐसे जिन्होंने एक कक्षा एक से ही और उच्च शिक्षा तक खोला है। तो शेष राज्य ने, बत्तीस राज्यों ने तो स्कूल खोल दिए हैं, लेकिन जो प्रारंभिक जो कक्षाएं हैं उनको कब से वो धीरे धीरे करके अलग अलग समय में वो शुरू कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे भरोसा है कि जिस तरीके का माहौल बन रहा है और जिस तरीके से बच्चों का भी अब दबाव है, हालांकि अभिभावक बहुत ऐसा लगता है अभिभावकों को कि नहीं बच्चे को भेजना है, छोटे बच्चे को नहीं भेजना है, लेकिन मुझे लगा मैं अभी जब ये त्रासदी हुई थी धौली गंगा पर जोशीमठ के आगे, तो मैं मैं जब वहाँ गया तो बीच में जोशीमठ में केंद्रीय विद्यालय हमारा है, तो मैं अचानक वहाँ चला गया कि बच्चों का स्कूल खुला है, तो सब बच्चों से जब मेरी बातचीत हुई, कितने वो बच्चे खुश थे।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हाँ। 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 हम्म। हम्म। हम्म।
वो मुझे बात करते हुए कहते थे कि परेशान हो गए थे घर पर, हमको स्कूल चाहिए और हम स्कूल में अनुशासन भी रखेंगे और पढ़ेंगे भी।
हम्म।
तो बच्चा ज़्यादा महसूस करता है कि स्कूल में उसको जो वातावरण मिलता है, साथी मिलते हैं, एक परिवेश मिलता है, तो उसके कारण वो चाहता है कि वो स्कूल में आए।
जी। हम्म। हम्म।
और हमारे जितने भी संस्थान हैं उनको बहुत स्कूल हैं, उन सभी लोगों को जो गाइडलाइन जारी की है, मुझे भरोसा है कि पूरे देश के अंदर यदि उन गाइडलाइन को यदि पूरी तरीके से अनुपालन होगा उनका, तो हमारे स्कूल सभी खुल भी जाएंगे और वो सुरक्षित रहेंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हाँ, अभी जैसा आपने कहा कई सारे पेरेंट्स के मन में थोड़ा सा डाउट।
बच्चों, अब साइंस की फाइनल प्रैक्टिस का समय आ गया है। थ्री आवर्स के मैक्सिमम सैम्पल पेपर्स आपको लगाने हैं बस, वो भी सिर्फ EDUCART के, क्योंकि वहाँ आपको सिर्फ रिड्यूस सिलेबस पे हंड्रेड परसेंट आने वाले पैटर्न पे स्ट्रिक्टली पेपर्स मिलेंगे। EDUCART सैम्पल पेपर्स हर कोई रिकमेंड इसलिए भी कर रहा है क्योंकि लास्ट टू ईयर से उनकी बुक से forty to fifty percent paper board में फंसता है। तो क्यों रिस्क ले, क्यों ना इसे हम खरीद ले, जब पता है कि सब कुछ एक बुक से मिल रहा है और तैयारी भी बेस्ट हो जाएगी। अगर और भी कोई बुक आपने अगर ख़रीद ली है तो भी EDUCART का एटलीस्ट साइंस और maths का सैम्पल पेपर डेफिनेटली ले लेना आपकी प्रैक्टिस के लिए। आपका कॉन्फिडेंस फिफ्टी परसेंट ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा उनकी बुक से पढ़ के। तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे मैंने दे रखा है, आप इसे बाई कर सकते हो।